प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब अब और नेवर मिस अनादर अफडेट स्टापिल्स के पॉपलर शो ये रिष्टा क्या कहलाता है मैं तिसे कि अब तक आप सभी ने देखा कि मिस्टर चोहन सभी घरवालों के सामने सीरत से पुछते हैं कि उसने क्यों कार्टिक किसा शारी करने के लिए मान गएती जब रनवे से प्यार करती थी वहीं मिस्टर चोहन का ये सवाल सुनकर सीरत काफी ही गुस्ता हो जाती है सीरट की मिस्टर चोहां को सब शर्च बोल कि वह कितना प्यार करती है रनवे से देखें सीरट कुछ नहीं बोल पाती है और फो अपने रूम में चली जाती है जिसके बार रूम में जाकर सीरत काफी ही एमोशनल हो जाएगी वहीं कार्टिक आते हैं सीरत को समझाने के लिए कार्टिक सीरत से कहते है कि अगर उसका दिल साफ है तो वो अपने आप भार देख कर आएगा जहां सीरत काफी ही एमोशनल हो जाती है और तब मोरी आ जाती है वहीं मोरी को देखकर सीरत अपने आपको रोकनी पाती है और मोरी को गले लगकर रोने लग जाती है वही रनवीर और कातिक समझ नहीं पाते है कि सीरत के साथ क्या हुआ है जिसके कारण वो इतना इमोशनल हो रही है मोरी सीरत को अकेले में लेकर जाती है और उसे समझाती है मोरी सीरत को कहती है कि उसे अपने इमोशन को संभार के रखना होगा ऐसे वो अपने इमोशन को भार नहीं ला सकती है मोरी ये भी बताती है कि मिस्टर चौहान ने सीरत का चेरा पढ़ लिया है इसलिए वो सबी घरवालों के सामने सावाल घड़ा कर रहे है मोरी सीरत को खहती है कि उसके पर दोई आप्शन है वो साच को अपना ले या मोवान हो जाए और अगर उसे कुछ ना समझ में आ रहा हो तो वो भागवान के ओपर छोड़ दे जहां मोरी की बास उनका सीरत शान्त होती है अब देखने यह है कि क्या सीरत डन्वीर और इसके शादी को बचाएगी या वो कार्टिक के साथ मोवान हो जाएगी वैल यह देखना काफे ही दिल्चपस हो गया है डेवी सीरियल के और करी सारी जानकारियों के लिए देखते रहिए आएगा वल्यम बसे यूटूब चैनल पर